हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है Magnet Brains Hindi medium में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको फ्री करवाएं और उसके बाद कह दिया जाए भाई बाकी के लिए सब्सक्रिप्शन लो, कोई से चार्ज पे करो तब जाके कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात। चलो इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं निर्देशांक ज्यामिति, जो कि आपकी दसवां दसवीं कक्षा के पार्ट सात है, और इसको आज कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं इस पूरे चैप्टर का, वो भी मात्र 30 मिनट में। यानी आज के सुपर 30 मिनट रिवीजन सीरीज के अंदर हम इस सातवें चैप्टर को फुल्ली कंप्लीट करने वाले हैं, जिसमें हम इसके इसके सारे कॉन्सेप्ट को सीखेंगे पहले, और इसके आधार पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चन है उनको भी डिस्कस करेंगे, जिससे ये चैप्टर फुल्ली आपका रिवाइज हो जाने वाला है। डन, तो करते हैं स्टार्ट और देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। तो भाई यहां पे मैं बात करता हूं तो सुपर 30 मिनट रिवीजन के अंदर इसके मोस्ट तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, यानी इन्हीं तीनों के आधार पर क्वेश्चंस आपके बनते हैं। जो पहला आपका है दूरी सूत्र, दूसरा है विभाजन सूत्र, और तीसरा है त्रिभुज का क्षेत्रफल, इसका सूत्र जो होता है। ठीक है, इन तीनों सूत्र के आधार पर यह पूरा चैप्टर है। तो भाई ये सबसे पहले हम देखें निर्देशांक ज्यामिति क्या है। तो निर्देशांक ज्यामिति क्या है, तो जो आपके ग्राफ में ग्राफ में कोई भी बिंदु होती है, निर्देशांक होते हैं, उसके आधार पर जो ज्यामिति होती है, ज्योमेट्री होती है, यानी कि कोई रेखा हो गई उसकी दूरी निकाल लो, या फिर आपका कोई त्रिभुज बन रहा है, कोई आपका वर्ग बन रहा है, यानी जो भी उसके साथ जो ज्यामिति होती है, निर्देशांक के आधार पर जो ज्यामिति होती है उसे निर्देशांक ज्यामिति कहते हैं। और उसी के आधार पर हम यहां पर दूरी पहले निकालेंगे, विभाजन सूत्र देखेंगे और त्रिभुज का क्षेत्रफल। डन। तो भाई करते हैं सेशन को स्टार्ट, और यहां पर मैं सबसे पहले आता हूं दूरी सूत्र पर। तो पहला पार्ट है हमारा दूरी सूत्र। भाई दूरी सूत्र कैसे निकाला जाता है, मतलब दूरी सूत्र होता क्या है, तो दूरी सूत्र का यूज क्या है। तो जब भी कोई भी दो बिंदु जो होते हैं, मान लो कि कोई दो बिंदु हैं, एक बिंदु आपने मान लिया ए बिंदु, ठीक है, और एक बिंदु मान लिया बी बिंदु, और इसमें कहा जाए भाई ए का मान जो आपके पास है वो है x1 और y1 है, और बी का मान जो है वो है x2 और y2, और इसके बीच की दूरी अगर निकालने के लिए कहा जाए तो कैसे, बोलोगे सर बिंदु कैसा है, तो बिंदु के लिए मैं आपको थोड़ा और डिटेल में लेके जाता हूं। तो डिटेल में जाने की बात कहे कहा जाए तो यहां पर भाई एक मिनट, हाँ जी, तो यहां की बात की जाए तो यहां पर मैं डिटेल की बात कहूं तो जैसा कि आप देख पा रहे हो ये आपके पास क्या है, तो ये ग्राफ पूरा है जिसमें इसे कहते हैं एक्स अक्ष और ये होता है वाई अक्ष। डन। इसमें कोई भी बिंदु की बात करें, मान लो कि आपने एक बिंदु ले लिया यहां पर, ठीक है, ये बिंदु ले लिया है, ओके, इस बिंदु के निर्देशांक क्या हैं, तो आप देखोगे इसमें x पर तो जा रहा है 6, यानी x का मान 6 हो गया, और भाई y मतलब नीचे से ऊपर कितना है, तो भाई 1 2 3, 3 के सामने वाला है, यानी कि ये 3 हो गया। यानी हमें पता है कोई भी जो बिंदु इसमें होता है उसके अंदर पहला तो x होता है और दूसरा y होता है, और x के अनुसार हम देख पा रहे हैं तो यहां से 6 पर गया था और यहां से 3 पर गया था। डन, तो ये आपका हो गया एक चीज, ठीक है। और उसी के साथ अगर मैं कहूं दूसरा बिंदु आपके पास यहां पर है, ये बिंदु, और इसके मान की बात की जाए तो यहां से x है 5 और y की बात करता हूं तो नीचे आ गया है, तो नीचे कितना माइनस तीन, यानी कि ये माइनस तीन है, यानी ये दूसरा बिंदु क्या है माइनस तीन है, ये ए बिंदु हो गया और ये बी बिंदु हो गया। अब आपसे कहा जाए इनके बीच की दूरी ज्ञात करनी है कितनी होगी, तो इसके बीच की दूरी कैसे ज्ञात करेंगे भाई, बड़ा मुश्किल, कैसे ज्ञात, तो इसके लिए एक सूत्र है, और सूत्र क्या है, तो भाई यहां पर जैसे कि को, कोई दो बिंदु है, इसको पहले हम मानेंगे क्या कि भाई ये x1 है और ये y1 है, और इसको मान लिया ये x2 है और ये y2 है, डन। और इसका सूत्र क्या होगा, तो सूत्र की अगर मैं बात करता हूं तो इसका सूत्र जैसे कि x1 y1 x2 y2, ये जो है आपके बिंदु समझ में आ गए कहां पर थे, ठीक है। इनके बीच की दूरी ज्ञात करनी है, यानी कहा जाए भाई दूरी किसकी भाई ए बी की, भाई दूरी किसकी ए बी जो है ये हमें ज्ञात करना है। तो इसका फॉर्मूला जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, तो ये होता है आपके पास x2 माइनस में x1 और इसका होल स्क्वायर प्लस में y2 माइनस y1 का होल स्क्वायर, भाई ये चीज होता है, डन। यानी कि x1 x2 y1 y2 है। अब बोलोगे सर उल्टा कर सकते हैं क्या, मान लो आप हमने इसे x1 y1 मान लिया, इसे x2 y2 मान लिया, क्या चल जाएगा? तो भाई बिल्कुल चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप इसको x1 y1 मान लो, इसको x2 y2 मान लो, आंसर सेम ही आना है, ठीक है। किसी को भी आप मान सकते हो, बट एक चीज है वन वन मानना और टू टू ही मानना है, ऐसा नहीं कि इसको वन टू मान लिया इसको टू वन मान लिया, तो ऐसा नहीं चलेगा, ओके। तो फिलहाल आप एक बात समझ पा चुके हो कि भाई अगर कोई भी दो बिंदु आपके पास है, इनके बीच की दूरी निकालनी है तो ये सूत्र आपको रखना होगा। अब इसी को हम लेके आते हैं, जैसा कि हमारे पास छः तीन था, तो हमने यहाँ पर लिखा ये छः तीन है, ठीक है, और ये था कितना, तो ये है आपके पास पांच और माइनस तीन है, ठीक है भाई। इनके बीच की अगर दूरी निकालने की बात की जाए तो यहां पर मैं कह सकता हूं भाई x2 two minus x one यानी पांच में से गया छह और इसका वर्ग आ गया, ठीक है। फिर y2 two minus y one, y two कितना है माइनस तीन और इसमें से गया तीन, तो भाई ये चीज आ गया, इसका वर्ग आ गया। अब मैं यहां पर देखता हूं तो पांच में से जब छह जाएगा तो कितना बचेगा, तो भाई एक बचेगा, लेकिन वो माइनस का बचेगा, भाई माइनस का एक का वर्ग आ गया। इधर की बात करें तो माइनस तीन माइनस तीन माइनस छह है और इसका वर्ग आ गया, ठीक है भाई, ये चीज आ गया। और माइनस एक का वर्ग क्या होता है, तो माइनस एक का वर्ग किसी भी माइनस का वर्ग प्लस होता है, याद रखना। तो यह इस कंडीशन पे क्या हुआ, तो यहां से मैंने देखा ये तो एक आ गया और ये छह का वर्ग कितना आ गया, छत्तीस आ गया, ठीक है। और इसका अकॉर्डिंग इसका आंसर आ गया रूट सैंतीस, यानी इन दोनों के बीच पॉइंट के बीच की दूरी जो आ गई वो रूट सैंतीस आ गई। डन। अब तो दूरी सूत्र में कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ओके। चलो भाई ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला पॉइंट क्या कहता है, ओके। चलो भाई, हाँ जी, तो नेक्स्ट हमारे पास है विभाजन सूत्र क्या होता है। तो विभाजन सूत्र की बात मैं बताऊं तो अगर आपके पास कोई भी दो बिंदु हैं, जैसे कि मैं बताऊं ए बिंदु यहां पर है, ठीक है, और बी बिंदु आपके पास यहां पर है, और इसमें देखा जाए कि ये x1 है और ये y1 है, ठीक है, और दूसरे की बात की जाए तो यहां पर x2 है और ये y2 है, और इस रेखा को बीच में कोई एक बिंदु है जो कि इसको दो भागों में विभाजित कर रहा है, ठीक है, और दो भागों में विभाजित कर रहा है तो और इसको मैंने माना ये x है और ये y है। अब इसको जो विभाजित कर रहा है वो किस अनुसार कर रहा है, तो इसको हम मानते हैं कि पहला m है और दूसरा n है, ठीक है, इस अनुसार विभाजित कर रहा है। तो इसमें अगर m और n के अनुपात में इसे विभाजित किया जा रहा है, किसमें भाई, m अनुपात n के विभा आ, आ, मतलब m और n के अनुपात में विभाजित किया जा रहा है, तो उस कंडीशन में x y कैसे ज्ञात किया जाएगा। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो x का फॉर्मूला जो होता है, इस x का फॉर्मूला, इस वाले x का, तो भाई n गुने में x1, n गुने में x1 plus में m गुने में s2 x2, m गुने में x2 और बटे में कितना है, तो m प्लस में n है, ठीक है। याद रखना अगर x की बात हो रही है, अगर x निकाल रहे हैं तो n को x1 से और m को x2 से, किससे भाई, पास पास नहीं जाना, दूर की चीज चाहिए, क्या n को इस x1 से, m को उस x2 से, डन। चलो ठीक है, तो भाई ये चीज हो गया। X और y के मान की अगर मैं बात करूं तो भाई n को y1 से, ठीक है, और प्लस में m को y2 से, m y2 हो गया, और बटे में क्या आ गया, तो बटे में आ गया m प्लस में n आ गया। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये दोनों चीज हो गई। यानी कि इससे हम देख पा रहे हैं कि भाई बीच का बिंदु कैसे निकाल पाएंगे जब m अनुपात n n में चलेगा। ओके डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब इसके बाद एक और चीज मैं आपको बता दूं भाई, अगर आपको अनुपात दिया रहेगा और आपको ये निकालना है तो भाई अनुपात दिया उसके अकॉर्डिंग निकालोगे। अगर अनुपात नहीं दे रखा तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, तो उस कंडीशन में m का मान ले लेना एक, k और n का मान लेना ले लेना एक, और इसके अकॉर्डिंग सॉल्व करना, क्वेश्चन सॉल्व होगा। भाई करेंगे ऐसा क्वेश्चन भी करेंगे, फिलहाल मैंने आपको फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहां पर बता दिया है। स्क्रीनशॉट लो, चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला पार्ट क्या कहता है। अगले पार्ट में है त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात करते हैं। तो भाई त्रिभुज के क्षेत्रफल की अगर मैं बात करूं तो त्रिभुज जैसा कि हमारे पास ये है, ठीक है, और ये क्या है एक्स वन वाई वन, और उसके बाद है ये एक्स टू वाई टू, और उसके बाद क्या आ जाए तो एक्स थ्री वाई थ्री, ये चीज आ गया, डन। अब इसमें हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो उसके लिए क्या होगा, तो जैसे कि मैंने इसको लिखा ए, इसको लिखा बी, इसको लिखा सी, और इस अकॉर्डिंग यहां पर भाई मैं लिखता हूं क्षेत्रफल, और वो भी किसका भाई ए बी सी का, और इसका क्षेत्रफल क्या आएगा, तो इसके क्षेत्रफल की बात की जाए तो यहां पर आएगा एक बटे दो और इसके साथ मॉडुलस आएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे तो भाई एक्स वन, एक्स वन हो गया, और उसके साथ भाई एक्स वन के साथ क्या होगा, तो एक्स वन अगर मैं लेता हूं, ठीक है, तो उसके बाद नेक्स्ट चलो क्या y two minus y three, यानी इसको ले लिया एक्स वन, तो y two minus y three मतलब दो तीन ले लेते हैं, ठीक है, यानी क्या आ गया y two minus y three. फिर अगर मैं एक्स टू लेता हूं, अगर एक्स टू लेता हूं तो इसको छोड़ो, अगला क्या है तीन और एक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा y three minus y one आएगा। और फिर अगर हम एक्स थ्री लेते हैं, एक्स थ्री लेते हैं तो इसको छोड़ो, अगला वाला क्या है y one minus y two, Y one minus Y two, ये हो गया और ये खत्म। अब ये जो मैंने मॉडुलस सीधी सीधी लाइन खींची, इसका मतलब ये है कि अगर कभी भी आपका क्षेत्रफल अंदर नेगेटिव में आ जाए, मान लो माइनस पाँच आ गया, तो उसको क्षेत्रफल कभी माइनस पाँच नहीं लिखना, उसको प्लस लिखना। और प्लस करता कौन है, तो ये मॉड का जो निशान है ये इसे प्लस कर देता है। ओके, जब ये मॉड इसको प्लस कर देता है तो यानी अंदर अगर पूरा माइनस है तो उस माइनस का मॉड प्लस जाएगा और प्लस बटे में दो आ जाएगा और यही इसका आंसर आ जाएगा। डन, कोई दिक्कत नहीं। तो फॉर्मूले में अब कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, ठीक है। एक और ट्रिक है आपका याद करने का क्या, तो भाई x1, x2, x3 तो नॉर्मल है। फिर भाई तेईस इकतीस बारह इतना ही लिखा हुआ है, दो तीन तीन एक और एक दो, यानी तेईस इकतीस बारह, इस अकॉर्डिंग इसको अरेंज करो और रखो और फटाफट आपका आंसर आएगा। डन, चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अब इसके क्वेश्चंस कैसे हैं, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो, यहां पर भाई पहला क्वेश्चन, जैसा कि हम देख पा रहे हैं चित्र में दर्शाई दर्शाई गई दो ए भुजा, भाई इस त्रिभुज की बात करें तो ये दो ए भुजा वाला समबाहु त्रिभुज है। कैसा? समबाहु त्रिभुज है, यानी दो ए अगर ये है तो ये भी दो ए है और साथ में कहा जाए तो ये भी दो ए है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब उसने बोला है कि समबाहु त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। शीर्षों के निर्देशांक जैसे कि एक निर्देशांक दो ए और शून्य है, ठीक है, ये दिया हुआ है। तो भाई इसमें O का और B के निर्देशांक हमें ज्ञात करने हैं। तो O और B के निर्देशांक किस अकॉर्डिंग होंगे, तो उसकी बात मैं यहां पर करता हूं। तो B हमारे पास क्या होगा, तो इसको मैंने X और Y मान लिया, ठीक है। अब इसी के अंदर मैं कहूं भाई हल मैंने लिखा और इसमें जैसा कि हम लिख सकते हैं क्या, तो भाई त्रिभुज ए बी ओ में, ठीक है भाई, इसके शीर्षों के निर्देशांक ए कितना है, तो भाई ये दो ए और शून्य, ये तो दे रखा था। और भाई ओ की बात करें तो ओ क्या है इसका, तो ओ यहां पर हम कह पा रहे हैं मूल बिंदु है। मूल बिंदु क्या होता है, तो ये आपका शून्य शून्य होता है, यानी ये जीरो और जीरो आ गया। डन, तो ये मूल बिंदु आ गया। ओके, अब ये मूल बिंदु अगर आ गया है तो इस अकॉर्डिंग भाई ओ का मान कितना है, तो शून्य और शून्य आ जाएगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ओके चलो ठीक है। अब उसके बाद क्या है, जैसा कि हमें पता है समबाहु त्रिभुज है तो इसका जो माध्यिका होती है वो हमेशा लंब होती है और नीचे इसको समद्विभाजित करता है, ठीक है, ये चीज होता है। यानी कि अगर ये टोटल दो ए है तो आधा कितना होगा, तो ए होगा, यहां तक होगा सिर्फ ए होगा, यानी ए और शून्य होगा, ठीक है, यही चीज होगा। भाई यहां से आप देखोगे इसका आधा तो ए ही होगा, तो इस अकॉर्डिंग भाई एक्स अगर यहां ए है तो यहां भी तो एक्स ए ही होगा, ये तो पूरा एक्स सेम होता है ना, तो एक्स का मान तो यहां पर ए ही आ रखा है। वाई की बात करते हैं तो वाई कितना आएगा, तो भाई एक चीज देखिए, अगर x का मान a है और y नहीं पता तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, तो यहां पर हमें एक चीज पता है कि OB का मान कितना है। भाई OB का मान यानी OB पूरी भुजा कितनी है, तो दो ए है, तो भाई यहां पर हमने लिखा ये दो ए है, ठीक है। और OB की बात करते हैं, इसमें दूरी सूत्र लगाएंगे। दूरी सूत्र कैसे लगता है, तो भाई इस तरह से लगाया रूट, और x2 two minus x one यानी कि a में से जीरो जाएगा, तो यहां पर लिखा भाई a माइनस जीरो का वर्ग, प्लस में y माइनस में जीरो का वर्ग और बराबर में दो ए है। भाई क्या ये होगा? भाई बिल्कुल x माइनस जीरो और y माइनस जीरो, तभी तो इसका दूरी निकलेगा, ये चीज था, ठीक है। दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो वर्ग करते इसका वर्ग कट जाएगा और इधर वर्ग आ जाएगा, मतलब इसका रूट कट जाएगा, उसका वर्ग आ जाएगा। तो यहां पर वर्ग करते हैं तो यहां पर हम देख पा रहे हैं ये a का वर्ग प्लस y का वर्ग है, बराबर में इधर भाई वर्ग करते ही आ जाएगा कितना, चार ए का वर्ग हो जाएगा, ठीक है। इस ए के वर्ग को उधर भेजेंगे तो y का वर्ग बराबर आ रहा है तीन ए का वर्ग आएगा, क्यों? क्योंकि एक उधर जाके घट जाएगा तो तीन बचा। अब वर्ग जैसे हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो रूट लगेगा, तो रूट क्या लग रहा है, y बराबर आ गया ए स्क्वायर है तो रूट लगते स्क्वायर हट जाएगा, बाहर आ जाएगा, यानी रूट तीन और ए आ जाएगा, तो ये आपका y आ गया है। और इस अकॉर्डिंग आपके जो निर्देशांक b है वो कितना आया है, तो भाई ये a और रूट तीन ए, भाई ये चीज आ चुकी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं भाई। ए ओ बी इसके तीनों शीर्ष आ चुके हैं, यही चीज निकालना था। क्वेश्चन डन। अब आज चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। ओके चलो भाई, भाई ये भी एक, एक आपका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और भाई आता है, आपको आना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट की बात करें, यदि बिंदु ये और ये के बीच की दूरी पांच मात्रक है तो x का मान हमें ज्ञात करना है और ये कैसे निकलेगा, तो भाई ये भी निकलेगा, बड़े आराम से निकलेगा। तो यहां पर भाई जैसा कि इसमें कहा गया है, हमने यहां पर देख लिया भाई ए जो हमें दे रखा है वो दे रखा है x और माइनस एक, और जो b दे रखा है वो तीन और दो है, और जैसा कि हमें ए बी की दूरी दे रखी है वो पांच दे रखी है। अब इसमें हम क्या निकालेंगे, इनमें दूरी का सूत्र लगाएंगे जो कि होता है x two minus x one, यानी तीन माइनस में x का होल स्क्वायर होगा, प्लस में y माइनस में वाई वन, ये y two minus y one, यानी दो में से घटाएंगे, दो में से माइनस क्या माइनस वन, ठीक है, माइनस दो बार रहते तो वो प्लस हो जाता है, तो इसको हमने लिखा क्या, तो दो प्लस में एक का वर्ग हो जाएगा, डन, बराबर में पांच आ रहा है भाई, क्या आ रहा है, बराबर में पांच आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, चलो ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करते हैं, दोनों तरफ वर्ग करेंगे, तो दोनों तरफ वर्ग करना मतलब इधर भी वर्ग कर दिया और इधर भी वर्ग कर दिया, तो वर्ग से रूट कट जाएगा और ये आ रहा है आपके पास तीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, यानी इसको हम कहेंगे भाई ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर माइनस में टू ए बी मतलब सिक्स एक्स हो जाएगा, और ये प्लस में एक दो प्लस एक तीन, तीन का वर्ग कितना होता है नौ, बराबर में पच्चीस, भाई ये चीज हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, चलो ठीक है। उसके बाद क्या है, तो x का वर्ग माइनस में छह एक्स है, और आप देखोगे तीन का वर्ग नौ है और नौ नौ अट्ठारह है, उधर जाके घट जाएगा, या फिर इसी को ले आते हैं ना इधर, तो भाई पच्चीस इधर आके अट्ठारह में से घटेगा, अट्ठारह माइनस पच्चीस कितना होगा, तो भाई ये आएगा आपका माइनस सात बराबर में शून्य है। चलो भाई, तो ये बराबर में शून्य आ गया। अब क्या करेंगे, तो x का फैक्टराइजेशन गुणनखंड करेंगे। गुणनखंड कैसे, तो बीच को ऐसे तोड़ा जाता है, जिनको घटाने पर तो छह आए और गुणा करने पर सात आए, तो कौन सा आएगा, तो भाई छह एकम छह आएगा क्या, तो भाई छह एकम छह आएगा, लेकिन हमें सात चाहिए तो क्या आएगा, तो सात एकम सात आएगा। तो हम यहां पर लिख सकते हैं x का वर्ग माइनस में सात एक्स प्लस में x माइनस में सात बराबर में शून्य, क्या लिखा जा सकता है, हाँ भाई इनको सात में से एक गया तो छह बचा, और माइनस सात एकम माइनस सात, भाई आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, यानी फैक्टर गुणनखंड हो रहे हैं। अब इसके अंदर हम देखते हैं इसमें कुछ कॉमन आ रहा है, तो भाई पहले दो में एक्स कॉमन आ रहा है, तो एक्स कॉमन लेते ही बच गया एक्स माइनस सात, ठीक है, प्लस में इन दोनों में क्या कुछ भी कॉमन नहीं, मतलब एक होता है, तो एक कॉमन ले तो भाई x माइनस सात ही आएगा और बराबर में शून्य है। अब ये दोनों चीजें सेम है, तो सेम है तो उनको एक साथ लिखेंगे, यानी लिखा x माइनस सात, भाई इसको कॉमन ले लिया और बच गया क्या, x प्लस में एक बच गया, चलो ठीक है, बराबर में शून्य हो गया। इन दोनों को अलग अलग शून्य के बराबर रखेंगे, तो भाई यहां से हम देख सकते हैं x माइनस सात बराबर में शून्य आएगा और x प्लस में एक बराबर में शून्य आएगा। यहां से x का मान निकालो तो ये सात आएगा, यहां से x का मान निकालो तो ये माइनस एक आएगा। भाई ये दो चीजें हो गई, x बराबर सात आ गया और x बराबर माइनस एक आ चुका है। डन, कोई दिक्कत नहीं है। स्क्रीनशॉट लो, क्वेश्चन यहां पर ये समाप्त होता है कि भाई सेकंड क्वेश्चन खत्म। अब चलेंगे इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखेंगे अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसा है। ओके चलो देखते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट की हम बात करते हैं तो प्रश्न नंबर तीन है और तीन तीसरा क्वेश्चन ये कह रहा है भाई एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदु ए दो माइनस पांच है और बी क्या है माइनस दो नौ से समदुरुस्त है। यानी कहना ये चाहता है एक्स अक्ष पर वह बिंदु, याद रखना एक्स अक्ष पर अगर कोई भी बिंदु होता है, एक्स अक्ष पर अगर कोई भी बिंदु होता है उसमें वाई शून्य होता है, और वाई शून्य होगा तो इस कंडीशन पे क्या होगा, तो एक्स तो कुछ है, यहां पर मैं लिखता हूं भाई क्या, तो भाई मैं यहां पर लिखता हूं एक्स तो कुछ ना कुछ है, ठीक है, लेकिन y शून्य है और ये जो बिंदु है ये बिंदु इन दोनों से समदुरुस्त है, यानी कहा जाए ए पॉइंट आपके पास है दो और माइनस पांच, और यहां से दूसरा पॉइंट जो देखा जाए भाई बी, ये कितना है तो भाई माइनस दो और नौ है, ठीक है। तो भाई यहां पर मैं देख पा रहा हूं कि भाई ये हमारे पास है ओ, ये ओ बिंदु हो गया या फिर ए बी और इसको ओ मान लिया, ठीक है। अब यहां पर क्या चीज है, क्वेश्चन में कहा गया है कि ये समदुरुस्त है, यानी कि इसकी दूरी और इसकी दूरी बराबर है, तो यानी मैं यहां पर कह सकता हूं क्या भाई, यहां पर लिखा हमने हल, इसको एक मिनट, हाँ जी, इसको मैंने लिखा हल, और जैसा कि क्वेश्चन पे कहा गया है ये समदुरुस्त है, इसका इसका मतलब ये है कि ए ओ की जो दूरी है वो बराबर है बी ओ के, भाई ये चीजें ए ओ की दूरी बी ओ के बराबर है। अब इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो उसके लिए क्या होगा, ए ओ की दूरी निकालेंगे यानी कि x माइनस में दो का होल स्क्वायर, यही होगा। तो भाई x माइनस में दो का होल स्क्वायर प्लस में भैया नेक्स्ट क्या है, तो जीरो माइनस में माइनस पांच का होल स्क्वायर, यानी कि हम यहां पर लिखेंगे भाई जीरो माइनस में माइनस पांच, भाई माइनस पांच, अब दो दो माइनस मतलब क्या होता है, तो भाई प्लस हो जाता है, तो इसका वर्ग बराबर में बी ओ यानी इसका वर्ग होगा, यानी मतलब इसकी दूरी होगी, यानी कि x माइनस में माइनस दो, यानी कि भाई यहां पर भी मैं लिखता हूं x माइनस में माइनस दो यानी कि प्लस दो हो जाएगा, ठीक है।
प्लस में जीरो माइनस में नाइन इसका वर्ग होगा। चलो भाई ठीक है, इतनी बात होगी। अब दोनों तरफ अगर आप वर्ग करते हो तो वर्ग करते ही क्या होगा भाई, यहां वर्ग किया और यहां वर्ग किया, वर्ग करते ही वर्ग से रूट कट जाएगा, वर्ग से रूट कट जाएगा, और यहां पर आपके पास x माइनस दो का होल स्क्वायर खोला जा सकता है। तो भाई बिल्कुल इसको हम खोलते हैं तो x का स्क्वायर प्लस में दो का स्क्वायर यानी चार माइनस में टू ए बी यानी कि फोर एक्स प्लस में पांच का वर्ग पच्चीस है, ठीक है, पांच का वर्ग पच्चीस है। नेक्स्ट की हम बात करते हैं तो यहां पर भाई ये आपके पास क्या है तो x का स्क्वायर प्लस में दूसरा क्या है तो दो मतलब चार हो जाएगा भाई, एक्स स्क्वायर प्लस दूसरा क्या है चार आ जाएगा, और फिर प्लस में टू ए बी यानी कि भाई चार एक्स हो रहा है, और प्लस में भाई माइनस नौ का वर्ग क्या होगा तो प्लस का नौ नहीं इक्यासी, भाई नौ का वर्ग इक्यासी होता है लेकिन माइनस है, इसका वर्ग है तो वो प्लस में हो जाएगा, तो हमने इसको लिखा इक्यासी आ गया, डन। अब देखिए क्या कुछ कट रहा है तो भाई यहां मैंने देखा तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर तो कट कैंसिल हो गया। अब माइनस चार एक्स को इस साइड लेके जाते हैं तो एक चार एक्स तो पहले से ही था और उधर का माइनस चार एक्स आया वो भी आ गया। इधर मैं देख पाता हूं तो पच्चीस चार उनतीस है और इस इक्यासी को उठाकर इधर लाते हैं तो भाई माइनस में इक्यासी हो जाएगा, ठीक है भाई उनतीस में से इक्यासी गया या फिर उल्टा कहा जाए इक्यासी में से उनतीस गया कितना होगा तो भाई इसमें देखा जाए तो पांच पचास और बावन, बावन आ रहा है भाई माइनस फिफ्टी टू, भाई माइनस फिफ्टी टू आ रहा है, ठीक है भाई इसमें क्या है दो जैसे इसमें जोड़ोगे तो इकतीस आएगा और इकतीस और पचास कितना होता है इक्यासी होता है, तो इसलिए भाई ये बावन ही आ रहा है। बाकी आप नॉर्मली भी घटा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहां पर मैं देखता हूं तो ये आठ एक्स आ गया, इस आठ से जैसे ही हम बावन को काटते हैं भाई आठ से जैसे ही बावन को भाग करेंगे तो यहां से क्या होगा एक्स बराबर में माइनस बावन बटे में आठ आ गया और यहां से क्या हो जाएगा तो आठ को जैसे हम एक्स से काटते हैं तो आठ के पहाड़े में आता है आठ चौक बत्तीस, आठ पंचे चालीस, आठ छः अड़तालीस, नहीं कट रहा, लेकिन आठ छः अड़तालीस सिक्स पॉइंट फाइव, भाई इसको काटोगे तो छः पॉइंट पाँच पर ये पूरा पूरा कट जाएगा, ठीक है, इसको प्रॉपर भाग करोगे तो छः पॉइंट पाँच आ जाएगा, यानी कि हम देख पा रहे हैं x का मान आ गया माइनस छः दशमलव पाँच, ठीक है। और उस अनुसार क्वेश्चन में क्या कहा था x अक्ष पर वह बिंदु, तो x अक्ष पर बिंदु क्या है तो हम यहां कहेंगे तब जो x अक्ष पर बिंदु ओ बिंदु था वो आपके पास है माइनस छह पॉइंट पांच और साथ में कॉमा शून्य, भाई ये चीज आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, स्क्रीनशॉट लो इसका। अब चलेंगे नेक्स्ट पे और देखेंगे अगला क्वेश्चन वो क्या कहता है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो भाई ठीक है, हाँ जी। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन ये कहता है कि भाई बिंदु एक दो, ये दो बिंदु हैं, को मिलाने वाले रेखाखंड को तीन अनुपात दो में दो में अंतर विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक हमें ज्ञात करने हैं। यानी कि कहने का तात्पर्य ये है कि भाई यहां पर ये हमने लिखा ए हमारे पास कितना है तो छह तीन, बी कितना है तो बी को मैं देखता हूं तो ये आ रहा है माइनस चार पांच आ रहा है, ठीक है। और इसके बीच में कोई एक बिंदु जो है मान लो कि ओ बिंदु है और इसको मैंने माना एक्स और वाई, ठीक है, एक्स और वाई माना है, और यही बिंदु हमें ज्ञात करना है कि जो कि बिंदु इस रेखा को तीन अनुपात दो में विभाजित कर रहा है। यानी इस अकॉर्डिंग देखा जाए तो भाई m कितना है तो m आपका कितना है तो भाई तीन है और n कितना है दो है, ये चीज आ गया, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई अब उसके बाद हम इसको जब सॉल्व करते हैं तो मैंने यहां पर हल लिखा, और यहां पर हल के अकॉर्डिंग जैसे ही हम देख पा रहे हैं कि भाई ए जो हमारे पास है वो छह तीन है और बी जो है वो माइनस चार पांच है और ओ जो है जो कि इसको विभाजित कर रहा है एक्स वाई, ठीक है, ये विभाजित कर रहा है। इस अनुसार अगर मैं x की बात करता हूं तो कैसे निकलेगा, तो x को निकालना है मुझे तो इस दो को इसके x से गुना करना पड़ेगा, यानी कि दो गुने में छह प्लस में भाई दो गुने में छह, फिर प्लस में तीन गुने में माइनस चार आएगा, तो भाई प्लस में आएगा तीन गुने में, तो भाई माइनस चार भी आ गया यहाँ पर। उसके बाद नीचे क्या आता है, तो नीचे आता है m प्लस में n, यानी कि तीन प्लस दो आएगा, तो हमने लिखा ये तीन प्लस दो है। अब मैं इसको देख पा रहा हूं छह दूनी बारह, तो भाई ठीक है बारह, भाई चार तिया बारह ये भी ठीक है, और बटे में तीन और दो कितना होता है पांच, और शून्य बटे भाई बारह में से बारह क्या जीरो, जीरो बटे पांच क्या होता है जीरो ही होता है, यानी कि इससे हमारे एक्स का मान जो है वो जीरो आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं है, डन, ठीक है भाई। अब y की बात हम करते हैं तो y कितना आ रहा है, तो y मैं निकालता हूं तो उसके लिए दो को हम y से गुना करेंगे, यानी दो गुने में तीन आएगा, ठीक है, प्लस में तीन गुने में पांच आएगा, तो भाई तीन गुने में पांच कर दिया हमने, डन। और नीचे कितना आ रहा है, तो नीचे तीन प्लस में दो आ रहा है, डन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, देख सकते हो आप। भाई पहले जब x निकालता था भाई दो को x यानी छह से गुना किया था और तीन को x यानी कि माइनस चार से गुना किया, डन। Y जब निकाल रहे हैं तो दो को हमने इसके y से और तीन को उसके y पांच से गुना किया और नीचे तीन प्लस दो, सेम, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको जैसे ही हमने सॉल्व किया तो तीन दूनी छः, पांच तिया पंद्रह बटे में पांच है, और इसको जैसे हम देखते हैं तो पांच छः इक्कीस बटे में पांच आ जाएगा, ये आपका y आ गया। अब इस अनुसार से आपका जो विभाजित बिंदु है, मतलब विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक जो थे वो क्या है, यानी कि O जो है बिंदु, ये आपका निकल चुका है x और y, और x कितना है शून्य और y कितना है इक्कीस बटे में पांच, डन भाई, इक्कीस बटे में पांच आ चुका है, जो कि आपका छः तीन और भाई माइनस चार पांच के, के जो दो बिंदु हैं उसको तीन अनुपात दो में विभाजित कर रहा है, डन, कोई दिक्कत नहीं। स्क्रीनशॉट लो और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो भाई देखते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो प्रश्न नंबर पांचवा है और ये कह रहा है कि बिंदु दो माइनस तीन पांच छह को जोड़ने वाले रेखाखंड को एक्स अक्ष किस अनुपात में विभाजित करता है। देखो दोनों में अंतर क्या है, पिछला क्वेश्चन था उसमें अनुपात दिया हुआ था और हमें वह बिंदु ज्ञात करना था जिससे वो विभाजित हो रहा है। यहां पर हमें बिंदु एक्स अक्ष क्या क्या रखा भाई, एक्स अक्ष आपको दे रखा है, ठीक है, और अनुपात हमें ज्ञात करना है, तो उस अकॉर्डिंग क्या होगा, तो इसको भी मैं यहां पर लिख देता हूं। जैसे कि हम यहां पर देख पा रहे हैं कि ए बिंदु हमारे पास है भाई दो और माइनस तीन, भाई बी बिंदु की मैं बात करता हूं तो ये है पांच और छह, ठीक है भाई, बी बिंदु हो गया। और उसके बाद बीच में कोई ओ बिंदु है जो कि भाई बिंदु कहां पर है, एक्स अक्ष पर है। भाई क्या है, जोड़ने वाले रेखाखंड को एक्स अक्ष किसी अनुपात में विभाजित कर रहा है, यानी अगर एक्स अक्ष पर है तो यानी एक्स का मान तो कुछ ना कुछ है, ठीक है, लेकिन y शून्य होगा, y क्या होगा, जीरो होगा, डन। अब इसमें क्वेश्चन कहा गया ये किस अनुपात में विभाजित हो रहा है, और अगर आपको अनुपात निकालना है तो उस कंडीशन में आपको लिखना होगा यहां पर k और यहां पर एक, ठीक है भाई, k और एक लिखना होगा। अब इसके अकॉर्डिंग मैं यहां पर सॉल्व करता हूं, तो सॉल्व करने के लिए क्या होगा, तो भाई मैंने लिखा हल, इसमें हम देख पा रहे हैं कि सबसे पहले कि भाई इसके अंदर मुझे अगर आ, अगर दिया हुआ है, जैसे कि हम देख पा रहे हैं विभाजित करने वाला ओ बिंदु जो है, भाई ओ बिंदु जो हमें दे रखा है वो एक्स और जीरो दे रखा है, ठीक है, यानी y का मान हमें पता है, ठीक है। अब y का मान अगर मुझे पता है तो जीरो के बराबर मैं क्या लिख सकता हूं, तो भाई जीरो के बराबर लिख सकते हैं एक गुने में इसके साथ गुना होगा, भाई एक जो है वो इसके साथ गुना होगा, यानी एक गुने में माइनस तीन आएगा, प्लस में भाई k को हम इससे गुना करेंगे छह से, तो छह गुने में k आएगा, तो भाई छह गुने में k आ जाएगा, ठीक है। और बटे में कितना आ रहा है, तो भाई k प्लस में एक आ रहा है, भाई बटे में k प्लस में एक आ रहा है। डन, ये चीज हो गया। तो भाई यहां पर एक चीज बिल्कुल ध्यान रखना कि भाई अगर आपको एक अंक दिया हुआ है ना, जैसे कि जीरो हमें दे रखा है, तो उस अकॉर्डिंग y से ही हम k का मान निकाल लेंगे, y से ही k का मान, x की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो यहां पर हम देख सकते हैं इसको जैसे इधर भेजा तो शून्य हो गया, और ये बच गया भाई माइनस तीन प्लस में छह के, और इस माइनस तीन को इधर भेजेंगे तो तीन आएगा, बराबर में छह के आएगा, और इस अकॉर्डिंग k के मान को देखा जाए तो तीन बटे में छह आएगा। अब तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, और यहां से मैं कह सकता हूं k का मान आ गया एक बटे दो, भाई k का मान एक बटे दो आ गया। इसका मतलब ये है k का मान एक बटे दो है तो एक यहां आएगा और दो यहां पर आएगा, क्या आएगा भाई, एक यहां आएगा दो यहां पर आएगा, यानी एक अनुपात दो आ गया। यानी कि अब हम कहेंगे क्या कि भाई अब O जो कि हमारे पास एक्स जीरो ए बी को एक अनुपात दो में विभाजित करता है, विभाजित करता है। डन। तो ये क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। फिर हम चलेंगे नेक्स्ट पे और अगले क्वेश्चन को देखेंगे भाई वो क्या है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो भाई देखते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट हमारे पास दे रखा है कि यदि एक समांतर चतुर्भुज के तीन शीर्ष आपको दे रखे हैं, माइनस एक शून्य तीन एक और दो दो दे रखा है, इसी क्रम में हो तो चौथे शीर्ष के निर्देशांक क्या होंगे। तो भाई चौथे शीर्ष के शीर्ष के निर्देशांक जैसे कि समांतर चतुर्भुज यानी कुछ ऐसा है हमारे पास, ठीक है, और इसमें जो इसके निर्देशांक दे रखे हैं वो एक माइनस एक जीरो और भाई तीन एक, और उसके साथ हम कह सकते हैं भाई तीसरा पॉइंट क्या है तो भाई दो दो है, और, और उसके बाद ये वाला पॉइंट हमें नहीं पता, यानी कि ये एक्स और वाई है, ठीक है, और ये निर्देशांक हमें ज्ञात करने हैं, कैसे क्या होंगे। तो इसको निर्देशांक को ज्ञात करने के लिए एक सिचुएशन आपको पता होनी चाहिए कि इसके जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। यानी कि भाई अगर मैं इसको कहूं कि ये पॉइंट आपको निकालना है और ये आपका क्या है, तो भाई ये आपका है एक्स वन और वाई वन है, ठीक है। तो पहले आप देखिए भाई एक्स वन और वाई वन क्या आएगा। तो भाई यहां पर भाई मैं पहले इसके नाम लिख देता हूं भाई ए बी सी डी और यहां पर भाई ये ई कर दिया, ठीक है, ये हो गया। अब यहां पर मैं देखता हूं भाई सबसे पहले हल लिखा, और इसके अंदर भाई सबसे पहले क्या भाई समांतर चतुर्भुज जो क्या भाई ए बी सी डी जो कि चतुर्भुज है में, इसमें हम देखते हैं। तो इसमें हम देखेंगे भाई ए सी का मध्य बिंदु क्या होगा। तो भाई मैं यहां पर देखता हूं भाई ए सी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु जो है, मध्य बिंदु क्या है भाई, तो भाई वो होगा ई होगा। अब इस अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं, तो ई के निर्देशांक ये x1 कैसे निकलेगा, तो x1 plus x to बटे दो, भाई ये आपका मध्य बिंदु का फॉर्मूला था। जो x1 कैसे निकलेगा, तो माइनस एक प्लस में दो बटे में दो ये होगा। और भाई y1 की बात की जाए तो ये आएगा भाई जीरो प्लस में दो, भाई जीरो प्लस में दो और बटे में दो, भाई ये होता है मध्य बिंदु फॉर्मूला। डन, चलो ठीक है। अब यहां पर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो ये एक बटे दो आ रहा है, यहां पर करा तो भाई ये कितना आ रहा है, तो भाई ये दो बटे दो आ रहा है, और इसको काटा तो एक पर कट गया, यानी कि वाई वन हमारे पास इतना आ गया और एक्स वन हमारे पास इतना आ गया है, ठीक है। अब अगर इसी को इधर से देखा जाए बी डी से, तो भाई मैंने लिखा बी डी का मध्य बिंदु जो है, बी डी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु जो है इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो बीडी का मध्य बिंदु क्या है, वो भी ई है, और उसमें हम देखेंगे ये ई कैसे निकल रहा है, तो यहां से x प्लस में तीन बटे में दो आएगा, यानी इसको हम कहेंगे भाई x प्लस में तीन बटे में दो आएगा। और भाई y की बात करें तो y प्लस एक बटे में दो आएगा, तो भाई y प्लस एक बटे में दो आएगा। और ये जो पॉइंट आपके हैं वो इसके बराबर है, ये इसके बराबर है। तो यहां से हम क्या करेंगे, तो भाई x प्लस में तीन बटे में दो बराबर एक बटे दो लिखा, ये इसके बराबर तो लिख दिया, और इसको भी इसके बराबर लिखते हैं तो आएगा y प्लस एक बटे दो बराबर में एक आ रहा है। और यहां से मैं भाई दो से दो काटता हूं और तीन उस साइड जाएगा तो x का मान आ रहा है भाई माइनस दो, और यहां से दो उस साइड जाएगा और एक जाके घट जाएगा, यानी कि एक आ रहा है। यानी कि अब हमें कह सकता हूं ई जो बिंदु है वो आ गया माइनस दो और एक आ चुका है। और ये क्वेश्चन समाप्त, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके चलो भाई ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। हाँ जी, तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है तो वो ये कह रहा है कि भाई त्रिभुज दे रखा है कि जिसके तीन बिंदु हैं ए बी सी है, से बनाने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। अब इसको भी फटाफट से ज्ञात कर देते हैं। तो यहां पर भाई मैं लिखता हूं त्रिभुज जो हमें दे रखा है भाई क्या है, तो ए हमें दे रखा है तीन दो, और उसके बाद बी दे रखा है ग्यारह और आठ, और सी दे रखा है आठ और बारह। भाई सी दे रखा है हमें आठ और बारह। अब इसके क्षेत्रफल की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर भाई मैं लिखता हूं इसके अंदर भाई क्षेत्रफल, पहले लिखेंगे हल और उसके बाद हम चलेंगे किस पे भाई क्षेत्रफल, और किसका तो भाई ए बी सी, और इसके लिए क्या है तो सीधे फॉर्मूला एक बटे दो फिर ये आएगा, उसके बाद क्या होता है तो एक्स वन यानी कि तीन आएगा, और फिर भाई क्या है तो भाई तीन के बाद यहां से चलेंगे तो आठ माइनस बारह यानी X two minus sorry Y two minus Y three, आठ माइनस बारह आएगा, प्लस में फिर ग्यारह लिखेंगे, अब इसको छोड़कर भाई ग्यारह लिखेंगे, फिर इसको छोड़कर आगे बारह माइनस दो आएगा, तो ये लिखा भाई बारह माइनस दो कर दिया, प्लस में अब आएगा किसके भाई एक्स थ्री यानी आठ लिखेंगे, और इसको छोड़ के आगे वाला भाई टू माइनस दो माइनस आठ आएगा, डन। तो ये चीज हो गया हमारे पास। ओके, अब उसके बाद हम इसको देखेंगे, सॉल्व करेंगे तो भाई ये एक बटे दो आ रहा है और यहां पर भाई कितना है तो आठ में से बारह गया, कितना बचेगा तो चार, और चार तिया कितना होगा तो बारह होगा। तो भाई चार तिया बारह हो रहा है तो माइनस बारह आ रहा है, प्लस में यहां पर बारह में से दो गया दस, और दस को जब ग्यारह से गुना करेंगे तो एक सौ दस आएगा, और प्लस में दो में से आठ गया कितना छह आएगा माइनस का, और आठ छह अड़तालीस यानी माइनस अड़तालीस आ रहा है, तो यहां पर माइनस अड़तालीस लिख दिया। अब मैं यहां पर देख पा रहा हूं अड़तालीस और बारह कितना होता है तो भाई साठ होता है, साठ माइनस का प्लस का एक सौ दस घटाएंगे पचास आएगा, और पचास बटे दो ये कितना आ गया था, पचास बटे दो को जैसे ही हम काटते हैं तो ये पच्चीस आ गया, यानी कि पच्चीस आ गया आपका, पच्चीस क्या है वर्ग इकाई, ये इसका आंसर आ गया, इसका क्षेत्रफल ये आपका सामने कंप्लीट होता है। और इसी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त हो गया है और इस क्वेश्चन के साथ हमारा आज का सेशन भी यहाँ पर समाप्त होता है। तो भाई मैं इसको करता हूँ इरेज, और आपको मैं कहना चाहता हूँ कि भाई इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर कर देना, जिससे भाई उनको भी इसका फायदा मिल पाए। और इस तरह की जो 30 मिनट की जो सीरीज है हर एक चैप्टर की आपको प्रोवाइड करवाई जा रही है, लगातार करवाई जा रही है, और यही चीज आगे भी आपको मिलती रहेगी। यानी कि नेक्स्ट चैप्टर के लिए जरूर अलर्ट रहिएगा कि नेक्स्ट चैप्टर का भी वीडियो आने वाला है, भाई कल वो उसका भी वीडियो आ जाएगा, उसको भी आप देख लेना बिल्कुल भाई कि भाई वो भी आपके पूरे मात्र 30 मिनट के अंदर पूरे चैप्टर को फुल्ली हम रिवाइज कर देंगे। डन। तो इसी के साथ करते हैं आज के सेशन को यहां पर समाप्त। और उसके बाद फाइनली आपको बताना चाहता हूं मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। रही बात हिंदी मीडियम की, तो सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषय वो भी आपके यहाँ पर कंप्लीटेड हैं। ओके, तो भाई इसको आप यहाँ पर फुल्ली देख सकते हो भाई, फुल्ली वो भी किसमें भाई, यहाँ पर आप हमारी वेबसाइट पर इससे जाकर देख सकते हो, आप हमारे भाई मैग्नेट ब्रेन का ऐप है मोबाइल ऐप, उस पर भी देख सकते हो, साथ ही साथ यूट्यूब चैनल पर तो आप देख ही रहे हो। और भाई पूरे कोर्स, कोर्स के प्लेलिस्ट के लिए, या फिर कहा जाए इसी चैप्टर के आपके वन शॉट रिवीजन के लिए, यानी जो आपका कंप्लीट जो पूरा रिवीजन है, यानी कि बिल्कुल बेसिक से करवा रखा है पूरी प्लेलिस्ट के लिए, आप इसी वीडियो के नीचे प्लेलिस्ट है उस पर भाई प्लेलिस्ट की लिंक है, उस पर क्लिक कीजिए और पूरी प्लेलिस्ट आपके सामने आ जाएगी, और उसके बाद आप पूरे कोर्स का फायदा उठा पाओगे। डन। तो करते हैं इसी सेशन को यहाँ पर समाप्त। अच्छा लगता है तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.